यास वेरी कुट लाइक है और सेरे सब्स्क्राइब है यास वेरी कुट थेंक यू गुर्मोर्णिंग गाईज तो जोसी के आप देख सकते हैं आज हमारे गाउं में बहुत भारी मात्रा में फोग है और इस विंटर का सिम्टम्स है ठंडी ठंडी हावा भी चल ली बहुत ज्यादा और फोग एक गम से चारोत्रप आप देख सकते हैं हमारा गाउं पूरी तरह भी नहीं दिखाई दे रहा तो इस इस हैपी विंटर स्टार्ट हो गया है तो एक स्मॉल वीडियो है बस ऐसी बनाती च्छत पे आके अब आई होप यह फोग हर जगह होगी तो यह देखिए आप अब बहुत अच्छी फोग है तो यह सूपर फोग आज फर्स्ट टाइम फोग आई क्योंकि सबसात का टाइम है सुबह और तारिक आज 26 सप्टेंबर है आज तो अब यह अक्टोबर आने वाला है तो सायद उससे पहले की रुजान है ठंड के आप देख सकते हैं कितनी भारी मात्रा में यहाँ पर फोग है हम तो अच्छी तरह से अपना गाउं भी नहीं देख पा रहे हैं झाल फ्रॉला साथ दो च्छोटी च्छोटी लड़गीया है एक का नाम इशानी है और आका नाम दीवया है तो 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 जैसे कि यह बोल लेते हैं कि हमारी वीडियो बनाओ तो आज हम इनकी वीडियो बना रहे हैं चछत पर आके और आप देख रहे हैं कि पीछे कि कितनी सारी फोग है तो दिव्या बताओ कि आप सर्दी मैसूस हो रही है कि सुबह सर्दी लगी आपको कितनी शारी बहुत शारी ठीक हब आप बताओ इसानी आपको सर्दी मैसूस हुई और कितनी सर्दी लगी जैसे कि दोनों बता रहे हैं कि इनको बहुत सर्दी लगी मॉर्णिंग में इसका मतलब है कि सर्दी आ चुकी है रात में तूफान नहीं आया बेटा वो परसु आया था वर सुरात को तूफान आया था बारिस आही थी और बहुत थंदर भी था जिसके बेर साज यह फोग पड़ी तब देख सकते हैं और यह देखिए आज का नजारा हमारे गाउं से गाउं जोडियों जीला सहरनपूर में आता है मैं महसूस कर रहा हूं मुझे बहुत पड़री मेरे उपर तो यह तो पाहड़ वाला नजार आपको यहां पर देखने को मिल रहा है जैसे कि पाहड़ में एकदम से बादल चाय रहते हैं सेम टू सेम आप यहां भी देख सकते हैं आजा वाइटिंग कू और हमरे टिंग कू भाई गुलाब की टायनी लाया है हां मिलकूल यार अब बेटा वीडियो बन चुकी है अप लोगों की और अब हम नीचे जा रहे हैं हां क्या करना है वीडियो को यास वेरी कूट लाइक हमारे चालन का लाइक है और सेरे सब्सक्राइब है यूटूब मेरी बजाना है हां ठीक है वेरी गुद थैंक यू जैसे गाव में आप देख पता ही होगा सब के अपने अपने गहर होते हैं जहां पर घहर होते हैं उनको मतलर ऐनीमल्स हाॉस भी कह सकते हैं जैसे हमने अपना ऐनीमल्स हाउस दिखाया था आपको लास्टाइम वहां पर एनीमल्स होते हैं और जो इस्टरा होता है ऑक एनीमल्स से ॐलेटिडर्स पर-पर assistants shops compr dogs Ukraine और मैं लख इनके दोनों बच्ट दि दिखाऊंगा आपको और ये क्या है इशानी है ये क्या है ये गोफ़र से बने वे जो गाउं में लेडी जदिक्तर बनाती है क्योंकि सर्द्यों में बहुत अच्छे जलते हैं काम आते हैं और आज सनिवार है छुटी है मेरी होलिडे है ओफिस का और आज 26 तारिक है सेटमबर की 2020 आज बहुत ही अच्छा मोसम हो गया अचानक से एक दम से फोग आ गई दूंद आ गई और जैसे कि आप ये देख रहे हैं कि यह द्धान है जिनको राइस इसी से बनते हैं और इस और शूस की विज़े से दूंद की विज़े से यह द्धान भी पकने लग जाएंगे अब अब कि आप इनको देखें निश्दिक से एकली है यह एकली इकली एकली इकली और यहां पर चेना यहां पर यह पालग है और उधर वहां पर पतनी क्या है यह यह फूल है यह हमारा गाउं का अधर लास्ट है फिर आगे सारे में खेत खेत है यंदे हमारे चाच्चा जी का घेर है फो यहां बाएं बना निखास और हमारा है यहां पर पुरा देख सकते हैंED पैसलेटी भी है यह बहुत अच्छा है यहां पर क्योंकि हुए अगाएं वगारा भाती यह पानी तो च्छिए चलो गेर में चलते हैं इशानी और दिव्जा की हमें एक मिम्मी दिखाएंगे चलो बताओ आपकी कौन सी मिम्मी और क्या नाम है दिव्जा बताओ पहले यह दिव्जा की मिम्मी है यह देखो इसको उतना प्यार कर रही है और इसका नाम क्या है दिव्जा चीकू ओके यह रहा चीकू और इशानी आप अपने मिम्मी दिखाओ यह आपके मिम्मी है इसका क्या नाम है अब यह इटिंग कर रही अना यह इशानी की मिम्मी है यह जर्सी जर्सी बैड़ा है